दोस्तों एब्सोल्यूट लायबिलिटी से रिलेटेड मैं आपको एक और केस लॉ बताता हूँ, भोपाल गैस डिजास्टर, जो कि 1984 का केस है। यूनियन कार्बाइड कॉर्पोरेशन जो कि अमेरिका की कंपनी है, उसने अपनी सब्सिडरी इंडिया में बनाई यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड, ठीक है। वो पेस्टिसाइड बनाया करती थी जो कि दो हाईली टॉक्सिक गैसेस से बना करता था pesticide, methyl and isocyanate. Methyl और आइसोनेट सेकेंड और थर्ड दिसंबर 1984 में लीक हुए और जिससे कि 2660 लोगों की डेथ हो गई ऑन स्पॉट, और 2 लाख से ज़्यादा लोगों ने सफ़र किया, उन्हें बीमार हो गए या फिर उन्हें कोई भी दिक्कत परेशानी हुई, सांस लेने में तकलीफ हुई है, मतलब कि बहुत ज़्यादा परेशानी हो गई थी उस टाइम पे, ठीक है दोस्तों। लेकिन 1989 में इस जब ये केस चला तो 1989 में रिजल्ट आया और उसमें 470 million dollar to victims of Bhopal gas disaster. Bhopal gas disaster में जो जो विक्टिम था, जिस जो जिसने सफ़र किया था, उनके लिए 470 मिलियन डॉलर की धनराशि दी गई, ठीक है दोस्तों, जो कि यूनियन कार्बाइड ने दी, जो कि अमेरिका की कंपनी थी इन्होंने, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट केस लॉ आता है आपका corporate manslaughter and corporate homicide act 2007 UK. इसके अंदर क्या है, जो मैंने मेन ऐसा है ना, ये बहुत बड़ा है, अगर आप अपनी बुक में देखते हो तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है, तो मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में थोड़ी थोड़ी चीज़ें बताने की कोशिश करूँ ताकि आप थोड़े कम टाइम में चीज़ों को रिवाइज कर सको, आपको कुछ चीज़ें याद रह जाए, ठीक है। बाकी आप जब इसको रिवाइज करोगे, बार बार रिवाइज करोगे और बार बार पढ़ोगे तो आप अच्छे से इसको रिटेन कर पाओगे, ठीक है। A serious management failure resulting in a gross breach of a duty of care. तो इसके अंदर जो मेनली फोकस किया हुआ था कि जो मैनेजमेंट से रिलेटेड आपको उनकी केयर करने से रिलेटेड जो आपकी ड्यूटी है उसको आप अच्छे से पूरा करें। Criminal liability for not taking care of management, अगर आप मैनेजमेंट की टेक केयर नहीं करोगे तो आपके ऊपर क्रिमिनल लाइबिलिटी है। इसके अंदर सिर्फ इतना ही था, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका, लेकिन इसके अंदर ये मेन चीज़ है। बाकी आप इसको बुक से थोड़ा पढ़ के थोड़ा एक्स्ट्रा भी इसमें लिख सकते हो, ठीक है दोस्तों। ये 6 अप्रैल 2008 का केस लॉ है। अब आती है वाटर पोल्यूशन से रिलेटेड क्या क्या केस लॉज है, ठीक है, मैं बताता हूँ आपको। पहली बात तो वाटर पोल्यूशन है क्या। जब भी वाटर मतलब जब भी पानी becomes unsuitable for human and other things, जब भी वो अनसूटेबल हो जाए, पीने के योग्य ना रहे या फिर हम उसके यूज़ करने लायक ना रहे, तो उसको वाटर पोल्यूशन बोला जाता है, ठीक है। इसके अंदर केस लॉज को कौन कौन से हैं, आप इसको ना थोड़ा बना के लिख सकते हो कि वाटर पोल्यूशन आप अपने आसपास देख सकते हो कि कहाँ पे वाटर पोल्यूशन हो रहा है। फैक्ट्रीज है, उसका गंदा पानी नदियों में मिल रहा है। गंगा की हालत आप सभी को पता है, आप गंगा छोड़ो, यमुना, दिल्ली में आप देखो यमुना जी की हालत क्या है, उस चीज़ सबको आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। उसमें केस लॉज क्या है, मैं उसके नाम नाम बताता हूँ, आप थोड़ा थोड़ा आइडिया ले सकते हो अपनी बुक से पढ़ के। गंगा पोल्यूशन केस, ठीक है, MC Mehta versus Union of India का है ये। Vineet Kumar Mathur versus Union of India, Ambuja petrochemical versus pollution control board, Bhavani river Shakti sugar mills limited, ठीक है। इस वाले केस लॉ में क्या हुआ था, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने इसके बारे में थोड़ा लिखा। Court held that violation of pollution law were serious and posing a health hazard and directed to close the industry and submit compliance report within 10 days. ठीक है दोस्तों, इस वाले केस लॉ थोड़ा इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने इसके बारे में थोड़ा लिखा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी मोस्ट वाटर कंज्यूमिंग इंडस्ट्री कौन सी है, ये भी आपके एग्जाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, तो उसमें आप पेपर, टेक्सटाइल्स, लेदर इंडस्ट्री ये लिख सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए। Thank you very much.